Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि एसबीआई के प्लेटिनम डेबिट कार्ड और एसबीआई के गोल्ड डेबिट कार्ड में क्या अंतर है, इनमें से कौन सा डेबिट कार्ड सबसे अच्छा है। इनकी Sampurn jankari ke liye दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एसबीआई के गोल्ड डेबिट कार्ड को हम इंडिया के साथ साथ पूरे विश्व में हम इसको यूज़ में ले सकते हैं। इसी प्रकार हम प्लेटिनम डेबिट कार्ड को भी इंडिया के साथ साथ पूरे विश्व में यूज़ में ले सकते हैं। गोल्ड डेबिट कार्ड में एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर की बात करें तो इनकेस किसी ग्राहक की अगर एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है तो उसे गोल्ड डेबिट कार्ड के अंदर दो लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कवर मिलता है। इसी प्रकार प्लेटिनम डेबिट कार्ड की बात करें तो इसमें हमें पाँच लाख रुपए तक का एक्सीडेंट कवर मिलता है। गोल्ड डेबिट कार्ड में एयर एक्सीडेंट कवर की बात करें तो इसमें चार लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कवर होता है। इसी प्रकार प्लेटिनम डेबिट कार्ड में एयर एक्सीडेंट कवर की बात करें तो इसमें दस लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कवर होता है। Gold debit card gold segment category वालों अकाउंट को जारी किया जाता है। इसी प्रकार platinum debit card platinum segment वाले अकाउंट वाले ग्राहकों को जारी किया जाता है। गोल्ड डेबिट कार्ड की एटीएम से प्रतिदिन ट्रांजैक्शन लिमिट की बात करें तो हम एटीएम से प्रतिदिन पचास हज़ार रुपये तक निकाल सकते हैं और प्लेटिनम डेबिट कार्ड से हम प्रतिदिन एक लाख रुपए तक एटीएम से निकाल सकते हैं। गोल्ड डेबिट कार्ड में पीओएस अर्थात शॉपिंग लिमिट की बात करें तो इसमें प्रतिदिन दो लाख रुपए तक की शॉपिंग हम कर सकते हैं। इसी प्रकार प्लेटिनम डेबिट कार्ड में हम प्रतिदिन दो लाख रुपए तक की शॉपिंग कर सकते हैं। गोल्ड डेबिट कार्ड को प्रथम बार जारी करने पर बैंक द्वारा सौ रुपये प्लस में जीएसटी, यहाँ पर जीएसटी अठारह परसेंट एप्लीकेबल होती है। इन दोनों को जोड़कर कुल एक सौ अट्ठारह रुपये बैंक द्वारा हमसे चार्ज किया जाता है। इसी प्रकार प्लेटिनम डेबिट कार्ड को बैंक द्वारा प्रथम बार जारी करने पर तीन सौ रुपये प्लस में जीएसटी अठारह परसेंट टोटल तीन सौ चौवन रुपये चार्ज किए जाते हैं। गोल्ड डेबिट कार्ड के एनुअल मेंटेनेंस चार्ज की बात करें तो प्रति वर्ष बैंक द्वारा हमसे एक सौ पचहत्तर रुपये प्लस में जीएसटी यानी कि कुल दो सौ छः पॉइंट पचास रुपये हमसे चार्ज किए जाते हैं। इसी प्रकार प्लेटिनम डेबिट कार्ड के एनुअल मेंटेनेंस चार्ज की बात करें तो यहाँ पर ढाई सौ रुपये प्लस में जीएसटी यानी कि कुल दो सौ पचानवे रुपये बैंक द्वारा चार्ज किए जाते हैं। और अगर आपका कार्ड खो जाता है, चोरी हो जाता है या एक्सपायरी हो जाता है तो गोल्ड डेबिट कार्ड में इसे रिप्लेसमेंट करने के लिए बैंक आपसे तीन सौ रुपये प्लस में जीएसटी यानी कि टोटल तीन सौ चौवन रुपये चार्ज करता है। और प्लेटिनम डेबिट कार्ड की बात करें तो इसमें आपसे तीन सौ रुपये प्लस में जीएसटी यानी कि यहाँ पर भी तो कुल तीन सौ चौवन रुपये बैंक द्वारा चार्ज किए जाते हैं। गोल्ड डेबिट कार्ड को बैंक से लेने के लिए एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको चार कंडीशंस दी गई हैं। अगर इन चार कंडीशन में से एक कंडीशन भी आप फुलफिल कर रहे हैं तो इस कार्ड को बैंक से आप ले सकते हैं। इसमें सबसे पहली जो कंडीशन है वो आपके अकाउंट में एवरेज क्वार्टरली बैलेंस पचास हज़ार रुपये या इससे अधिक होना चाहिए।
या फिर आपके अकाउंट में डिपॉजिट्स जैसे एफडी, आरडी या पीपीएफ पाँच लाख रुपए या इससे अधिक होने चाहिए, या फिर आपने होम लोन दस लाख रुपए या इससे ज़्यादा का ले रखा हो, या फिर कार लोन तीन लाख रुपए या इससे ज़्यादा ले रखा हो। इन चारों कंडीशंस में से अगर आप किसी एक कंडीशन को भी फुलफिल कर रहे हैं तो आप इस गोल्ड डेबिट कार्ड को बैंक से इशू करा सकते हैं। इसी प्रकार प्लेटिनम डेबिट कार्ड के एलिजिबिलिटी की बात करें तो इसमें आपका क्वार्टरली एवरेज बैलेंस एक लाख रुपए या इससे अधिक होना चाहिए, इसमें डिपॉजिट्स दस लाख रुपए या इससे अधिक होने चाहिए, होम लोन बीस लाख रुपए या इससे अधिक होना चाहिए, कार लोन पाँच लाख रुपए इससे ज़्यादा होना चाहिए। अगर इन चारों कंडीशन में से किसी एक कंडीशन को आप फुलफिल कर रहे हैं तो आप प्लेटिनम डेबिट कार्ड बैंक से इशू करवा सकते हैं। गोल्ड डेबिट कार्ड को बैंक से अप्लाई करने की प्रोसेस की बात करें तो इसे हम बैंक में विजिट कर कर ही अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका अकाउंट गोल्ड सैलरी अकाउंट या इससे अबव जैसे डायमंड सैलरी अकाउंट है तो आप इसे ऑनलाइन इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर प्लेटिनम डेबिट कार्ड के अप्लाई करने की प्रोसेस की बात करें तो इसे हम केवल ब्रांच में विजिट कर कर ही अप्लाई कर सकते हैं, इसे ऑनलाइन माध्यम से हम अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब बात करते हैं इन दोनों कार्डों के रिव्यू के बारे में। इन दोनों कार्डों को कंपेयर किया जाए तो यहाँ पर सबसे best debit card platinum debit card लगता है, क्योंकि प्लेटिनम डेबिट कार्ड की daily ATM cash withdrawal limit high है और इसकी शॉपिंग लिमिट भी हाई है। और प्लेटिनम डेबिट कार्ड में गोल्ड डेबिट कार्ड के बजाय एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर भी ज़्यादा रुपए के मिलते हैं। और प्लेटिनम डेबिट कार्ड में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वह यह है कि हमें प्रतिवर्ष यहाँ पर आठ number airport lounge access free मिलते हैं, जबकि गोल्ड डेबिट कार्ड में हमें एयरपोर्ट लॉन्ज एक्सेस फ्री नहीं मिलते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।